सेना भर्ती के लिए जब से अग्निवीर योजना आई है तब से कई युवाओं के अंदर एक तरह से भ्रांति फैली हुई है। तो मेरे साथ शंभू डिफेंस एकेडमी की सोनिया जी हैं। सोनिया जी, जब से ये अग्निवीर आई है तो बच्चों के अंदर एक तरह की भ्रांति सी है, तो उसके बारे में क्या कहेंगे आप?
नहीं, इसमें कोई भ्रांति वाली बात नहीं है। देखिए, स्टूडेंट्स को ये चीज़ पहले तो मैं क्लियर करना चाहती हूँ कि जो भी चेंजेस अग्निवीर में आए हैं वो उससे उनका कोई नुकसान नहीं होना है। आप ये देखिए कि कौन सी ऐसी जगह है जहाँ पे आपको 16 इयर्स में आपको कोई जॉब देता है, और ट्वेल्थ पास किस बच्चे के पास ऐसी अपॉर्चुनिटी आती है कि वो कहीं भी जाके जॉब कर सकता है।
सोनिया जी, एक इसके अंदर ये बताया जा रहा है कि भाई 25% को ही रखा जाएगा, बाकी जब युवा जो 75% युवा जब आर्मी छोड़ के चार साल बाद आएंगे तो उनका भविष्य कैसा रहेगा?
देखिए, 25% तो श्योर श्योर हैं कि वो तो उनको तो जॉब मिल ही रही है। उसके अलावा जो आप 75% की बात कर रहे हैं उनमें से कुछ परसेंट आप देखिए सीएपीएफ है, पुलिस है, इनमें वो लोग जा रहे हैं। और
अच्छा, एक सोनिया जी, अभी बच्चों को ये है कि पता नहीं अब अब क्या आएगा, अब क्या आएगा। जैसे पहले ये अग्निवीर की योजना आ गई, अब बच्चों को ये लग रहा है कि साहब पहले रिटर्न होगा या इस तरह की कुछ अफवाहें बाजार के अंदर चल रही है, तो आपके हिसाब से क्या होने वाला आगे?
हाँ, अग्निवीर के जो भी नई अभी अमेंडमेंट्स आए हैं उसके बारे में मैं सबको बताना चाहती हूँ कि सबसे पहले तो अभी साल में दो बार अग्निवीर का ये भर्ती होगी और जिसमें गर्ल्स और बॉयज़ दोनों के लिए होगा। और अभी इसमें जैसे पहले ऑफलाइन एग्जाम्स होते थे, अभी इसका एग्ज़ाम पैटर्न चेंज कर दिया है। अभी सारे ऑनलाइन एग्ज़ाम्स होंगे, सीबीटी टेस्ट जो होते हैं कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होंगे।
सोनिया जी, अभी आपने कहा कि अब कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होंगे, तो इसके लिए एक तो क्या ये आर्मी वाले कुछ बताएंगे किस तरह के सब्जेक्ट होंगे, किस तरह के क्वेश्चन होंगे, कोई क्या तरीका होगा इसका, और दूसरा क्या आप लोग इस तरह की तैयारी कर रहे हैं कि बच्चों को उसी उसी हिसाब से ट्रेनिंग देंगे?
बिल्कुल, सबसे पहले तो जो आर्मी की वेबसाइट है उस पर सारे डेमो पेपर्स अवेलेबल होंगे। और दूसरा, अगर आप बात करते हैं हमारी एकेडमी की और उसकी ट्रेनिंग की, तो मैं सब स्टूडेंट्स को और पेरेंट्स को ये बताना चाहती हूँ कि अभी हमारी एकेडमी में बच्चों को कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सीरीज़ के अकॉर्डिंग ही हम लोग तैयारी करवाएंगे। हमारे पास कंप्यूटर लैब है और जो फाइनल पेपर में जो उनकी जिस तरह उनको अपीयर होना है, सेम वे हम लोगों हम लोग उनको ट्रेनिंग देंगे।
सोनिया जी, अभी आपने कहा कि भाई अब ये टेस्ट पहले होंगे और सीबीटी बेस्ड होंगे, और आपने कहा कि हमारे पास लैब भी है, लेकिन ये इन सब का ये अब ये शेड्यूल क्या हो सकता है आर्मी, मतलब किस शेड्यूल से मतलब कब भर्तियां निकलेगी, कब क्या शेड्यूल रहेगा, कब उन जो सिलेक्ट हो जाएंगे उनकी फिजिकल कब होगी, ये शेड्यूल बताइए।
हाँ जी। जी, अभी जो अग्निवीर के नए फॉर्म्स आएंगे वो फिफ्टींथ फैब से इनके फॉर्म आ जाएंगे। उसके बाद में इनका मई में इनका रिटन एग्ज़ाम होगा और इनके पास में कम से कम चार महीने का टाइम बचेगा। और रिटन एग्ज़ाम के बाद में अगस्त में फ़िज़िकल एंड मेडिकल का टेस्ट होगा, तो उसमें भी इनके पास में दो से ढाई महीने का टाइम होगा।
अच्छा, ये आपने कहा कि साल में दो बार भर्तियां निकलेगी, तो ये कब कब निकलेगी?
पहली भर्ती निकलेगी फेब में और सेकंड जो होगी वो निकलेगा अक्टूबर में।
तो मतलब अभी ये फरवरी महीना चल रहा है, तो अब जल्दी ही भर्ती देखने को बच्चों को मिलेगी।
बिल्कुल।
तो सोनिया जी, अब ये जो बदली हुई जो परिस्थितियां हैं, अब क्योंकि आर मतलब पूरी पहले तो हमेशा भर्तियां आती थी, अब साल में दो बार आएगी, तो अब आप लोगों के जो कोर्सेज होंगे बच्चों के लिए वो किस ढंग से होंगे, क्या आपका शेड्यूल क्या रहेगा?
इस जो नए चेंजेस आए हैं, जो भी अमेंडमेंट्स हुए हैं, उसके अकॉर्डिंग हमने भी ट्रेनिंग कुछ चेंजेस किए हैं ट्रेनिंग में। तो हम लोग जैसे पहले चार महीने रिटन एग्ज़ाम होगा तो उसका 80 परसेंट हम लोग रिटन को देंगे प्रायोरिटी, और बाकी फिज़िकल भी हम लोग जैसे सुबह एक पीरियड होगा पीटी का और शाम को होगा स्पोर्ट्स का, क्योंकि पूरा दिन अगर बच्चा पढ़ाई कर रहा है तो वो कंसंट्रेट नहीं कर पाता है, तो कुछ टाइम उसको फिजिकल एक्टिविटी में देना भी बहुत ज़रूरी है, उसको फिजिकली भी बिज़ी करना बहुत ज़रूरी होता है। तो साथ साथ में हम लोग फिजिकल भी करवाएंगे, बट ज़्यादा ध्यान रिटन पे होगा। तो पहले चार महीने रिटन के लिए हम लोग तैयारी करवाएंगे और जैसे ही रिटन हो जाता है उसके बाद में दो से ढाई महीने हमारे पास बचेंगे, तो उसमें हम लोग फिजिकल की तैयारी करवाएंगे। जो फोर मंथ्स का जो हमारा अभी अकेडमिक्स का जो ट्रेनिंग प्रोग्राम है, उसमें सबसे पहले we are planning online test series, जिसमें सारे टेस्ट ऑनलाइन होंगे। दूसरा, एवरी सैटरडे हम लोगों के यहाँ पे डाउट क्लासेस होंगी और सब्जेक्ट टेस्ट होंगे जो कि कंप्यूटर बेस्ड होंगे। एंड थर्ड होगा टाइम्ड टेस्ट होंगे एवरी संडे। इस तरह से हम लोग प्लान कर रहे हैं बच्चों को रिटन एग्जाम की तैयारी करवाने के लिए। मैं सारे पेरेंट्स एंड स्टूडेंट्स से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि फिफ्टीन फैब इसकी डेट है अग्निवीर की, तो उससे पहले वो लोग जल्दी से आके अकेडमी ज्वाइन करें और अपनी ट्रेनिंग स्टार्ट कर दें ताकि उनके रिटन एग्ज़ाम की तैयारी अच्छे से हो सके।
तो ये देखिए, सोनिया जी ने सारी चीज़ें बता दी है। इन्होंने बताया है कि अब जो आर्मी का जो टेस्ट होगा, यानी जो पहले रिटर्न होगा उसके बाद फिजिकल होगा। पहले फिजिकल हुआ करता था, पहले दौड़ होती थी, अब वो ऐसा नहीं होगा। वो जिस तरह से पुलिस में या अन्य नौकरियों के अंदर पहले रिटर्न एग्जाम होता था, उसमें पास होने वालों का फिजिकल होता था, ठीक इसी तरह अब आर्मी में भी होने वाला है। और सोनिया जी ने बताया कि अब साल के अंदर दो बार वैकेंसी निकलेगी, फरवरी में और अक्टूबर के अंदर वैकेंसी निकलेगी और ऑनलाइन एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होंगे। उसके लिए इनके यहाँ पर कंप्यूटर लैब है जिसके अंदर उसी हिसाब से तैयारी की जाएगी जिस हिसाब से आर्मी सवाल पूछेगी। और ये इस तरह के जो डेमो हैं, जो क्वेश्चन पेपर आएंगे, उसके डेमो जल्दी ही आपको आर्मी की जो आधिकारिक वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट है, उसके ऊपर आपको देखने को मिलेंगे। आप वहाँ से तैयारी कर सकते हैं डेमो देख करके। साथ ही सोनिया जी ने वो तैयारियां भी बताई है जो आने वाले टाइम के अंदर आप लोगों के लिए ज़रूरी है, जो इनकी डिफेंस एकेडमी में उपलब्ध है। धन्यवाद।